नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ।
तारक मेहता का उल्टा चश्मा इंडियन टीवी इंडस्ट्री का सबसे लंबा चलने वाला शो है। खास बात यह है कि इस शो का हर एक किरदार देश भर में पॉपुलर है। इन्हीं में से एक किरदार है पत्रकार पोपटलाल पांडे का। पोपटलाल के छाता प्रेम के बारे में तो सभी जानते हैं, पर आप जानते हैं कि इस किरदार को निभाने वाले एक्टर श्याम पाठक कभी कपड़े की दुकान में सेल्समैन थे। एक्टर श्याम पाठक एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं। उनका जन्म मुंबई के घाटकोपर में हुआ और वो पले बड़े भी वहीं। 25 साल तक पाठक अपने परिवार के साथ घाटकोपर की एक चौल में ही रहे। कॉलेज की पढ़ाई के दौरान पाठक को पहली बार थिएटर के बारे में पता चला। पाठक इन पाँच सालों में पाठक ने ये तो तय कर लिया था कि वो एक्टर बनना चाहते हैं, पर ये होगा कैसे वो ये नहीं जानते थे। इन सबके बीच श्याम पाठक का परिवार फाइनेंशियली स्ट्रगल कर रहा था। अपने परिवार की मदद करने और अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए उन्होंने कपड़े की दुकान पर सेल्समैन की नौकरी की। एक इंटरव्यू में पाठक ने बताया, कई बार मेरी क्लास की लड़कियां अपने पेरेंट्स के साथ मेरी दुकान पर आ जाती थी। मुझे काफ़ी शर्मिंदगी महसूस होती थी। हालांकि मैंने उस दौर से काफ़ी कुछ सीखा। इसके बाद पाठक ने सीए और थिएटर के बीच में बैलेंस बनाया। National centre for performing arts में अपनी किस्मत आजमाने के बाद पाठक किसी इंस्टीट्यूट में एक्टिंग सीखना चाहते थे, पर उनके पास पैसे नहीं थे। एक प्ले के दौरान उन्हें बैरी जॉन और उनके ग्रुप के बारे में पता चला। पाठक के पास पैसे तो थे नहीं, तो उन्होंने बैरी को एक लेटर लिखा और बैरी ने उन्हें फ्री में अपने कोर्स की एक सीट दे दी, जिसके बाद पाठक उनकी क्लास अटेंड करने दिल्ली चले गए। दिल्ली से वापस मुंबई आकर भी पाठक का स्ट्रगल खत्म नहीं हुआ। उन्होंने कई नाटकों और टीवी शोज में परफॉर्म किया। उनका पहला टीवी शो एक चाबी है पड़ोस में था। इसके बाद वो सोनपरी, जासूबेन जयंतीलाल जोशी की जॉइंट फैमिली समेत कई शोज में नजर आए।
इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।